नमस्कार दोस्तों, दिल्ली में जी ट्वेंटी का सम्मेलन हो रहा है, तमाम देशों के राष्ट्राध्यक्ष आ चुके हैं। जो भी चैनल आप देख रहे होंगे, लगातार चैनलों पर जी ट्वेंटी की बैठकों को लेकर खबरें हैं, तस्वीरें हैं, प्रधानमंत्री Modi का जबरदस्त महिमा मंडन है और ऐसा लग रहा है जैसे देश एक जश्न में डूबा है और जाहिर है ये बहुत बड़ी बात भी है। लेकिन इन सब के बीच कोई बड़ी खबर एक और आई, जो खबर कैसे दब गई या कैसे दबा दी गई, जिस खबर का किसी चैनल पर, बड़े चैनल पर जिक्र भी नहीं हुआ, पांच दस मिनट की बात भी नहीं हुई, और जो खबर कई चैनलों पर टिकर या ब्रेकिंग न्यूज की शक्ल में भी नहीं दिखी, जबकि वह खबर बड़ी थी। कहीं ऐसा तो नहीं कि ऊपर से निर्देश था कि जी ट्वेंटी के इस रंगारंग कार्यक्रम के बीच रंग में भंग जैसी कोई खबर न चले। यह कह रहा हूं मैं उपचुनावों के नतीजों को लेकर। तो चैनल तो आप देख रहे होंगे और कहीं अगर ऐसी खबर दिखी होगी, इस पर कोई बहस चर्चा दिखी होगी तो मेरे इस कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा ताकि मैं ज्ञानवर्धन करूं। लेकिन अभी मकसद चैनल पर बात करना नहीं है। आज के अखबारों का मैंने एक पोस्टमार्टम किया समझने के लिए कि चैनल तो जो करता है आप जानते हैं, चौधरी जी हैं, गोस्वामी जी हैं, देवगन जी हैं, चोपड़ा जी हैं, बहुत सारे लोग हैं, सब कहीं से संचालित होते हैं और उसी हिसाब से रंगारंग महिमा मंडन वाला कार्यक्रम करते हैं। लेकिन अखबारों में क्या छपा गौर से देखिए। किसी समय, किसी जमाने में, शायद दो साल पहले मैं हर रोज एक शो करता था, क्या छपा क्या छिपा, तो वही अभी बताने की कोशिश करूंगा। यह समझना जरूरी है कि मीडिया एक साथ कैसे बेईमानी करता है, कैसे बेशर्मी करता है, कैसे अपना एजेंडा चलाता है, कैसे चापलूसी करता है, या कहें डर से Modi, शाह और योगी की को नाराज करने वाली कोई खबर नहीं छापता है और कैसे उसके ऊपर एक परत चढ़ाता है। इसको समझिए बारीकी से। आपको पता होगा कि कल छह राज्यों की सात विधानसभा सीटों पर चुनाव हुए। उसमें एक अहम चुनाव यूपी में घोसी के, और घोसी के अहम नतीजे, नतीजे में बीजेपी के उम्मीदवार, ताजा उम्मीदवार जो सपा छोड़कर बीजेपी में आए थे, सिटिंग सीट से इस्तीफा देकर darasinghchauhan, प्रधानमंत्री Modi और Amit Shah के आशीर्वाद के बाद यूपी गए थे, वो हारे, और हारे ऐसा कि बुरी तरह हारे, जिसको कहते हैं ध्वस्त हो जाना, जमींदोज होना, जमीन सूंघना, मामूली हार नहीं थी। और उसके अलावा बाकी राज्यों के नतीजों में भी अगर देखेंगे तो सात में से तीन सीटें बीजेपी को और चार सीटें एनडीए, माफ करें, चार सीटें इंडिया के घटक दलों को। लेकिन आते हैं घोसी पर और आते हैं खबर पर। अब जरा देखिए, खेल देखिए कि खबरों में कैसे खेल किया जाता है और कैसे उस खेल का मकसद क्या होता है वो भी समझिए। जैसे पहले उठाते हैं अमर उजाला अखबार, मेरे पास सारे हैं दिल्ली से छपने वाले, बारह तेरह अखबार हैं।
और हर अखबार में ऐसे अगर आप देखेंगे तो ऐसे पहले पन्ने पर प्रगति मंडपम के साथ जी ट्वेंटी की तस्वीर है, रंगारंग खबर के बारे में जानकारी है, सब जगह प्रधानमंत्री Modi हैं और मुख्य किरदार के तौर पर Modi जी हर अखबार के पहले पन्ने पर, किसी किसी अखबार में दो दो तीन तीन पन्नों पर विज्ञापनों की शक्ल में। तो पहले अमर उजाला उठाते हैं। अब देखिए इस बीच ये आ गई लैला जी, अब इनकी एक दिक्कत है, माफ़ करिए। अब जब मैं कोई ऐसा शो कर रहा होता हूँ या टेबल पर बात करता हूँ, ये नीचे से आ जाती है, इसको लगता है कि मैं भी इस पर आ जाऊँ। अब ये बार बार इशारा कर, बेटा अभी रुक जाओ, तो इसको इसी पर आना होता है। अभी रुकिए आप। तो अमर उजाला उठाते हैं। अमर उजाला में क्या खबर है, इस खबर को स्क्रीन पर देखिए। खबर है कि घोसी में सपा ने घोसी सीट बचाई। हेडिंग देखिए, छह राज्यों की सात में से तीन सीटें भाजपा को। तो खबर की पहली लाइन क्या है? सपा ने घोसी सीट बचाई, छह राज्यों की सात में से तीन सीटें भाजपा को। बचाई क्या? घोसी की सीट ये कहेंगे कि सपा ने बचाई, या घोसी को लेकर यह कहेंगे कि बीजेपी वहां ध्वस्त हो गई, औंधे मुंह गिरी, या बीजेपी ने पूरी ताकत झोंकने के बाद शर्मनाक पराजय का सामना किया, या बीजेपी के दिग्गज नेता यूपी के मुख्यमंत्री yogi adityanath, दो डिप्टी सीएम, एक दर्जन से ज्यादा मंत्री, दर्जनों विधायक लगातार कैंपेन करते रहे, यहां तक कि नुक्कड़ सभाएं, गली चौराहे, चौक गांव में भटकते रहे, उसके बाद भी बीजेपी हारी। और हारी ऐसे नहीं, बयालीस हजार वोटों से हारी, और हारी उस उम्मीदवार को खड़ा करके जो समाजवादी पार्टी का सिटिंग विधायक था, इस्तीफा दिलवाकर। उसके बाद क्या ये हेडिंग है? ये मुफीद लगता है, सही लगता है, इंसाफ ये खबर के साथ है कि सपा ने घोसी सीट बचाई, सपा की जीती हुई सीट के उम्मीदवार को अपने पाले में लाकर दिल्ली में अपॉइंटमेंट लेटर लेकर लखनऊ भेजकर मंत्री बनाने का वादा करके, और क्या डील हुई होगी Amit Shah जानते होंगे, और उसके बाद बयालीस हजार हजार से शिकस्त, किसकी हार है? उसके बाद छह राज्यों की सात में से तीन सीटें भाजपा को, इंडिया गायब है। छह राज्यों की सात में से तीन सीटें भाजपा को, इंडिया को चार सीटें मिली, ये इसमें खबर नहीं है। नीचे एक पतली सी लाइन है, सुधाकर ने दारा सिंह को बयालीस हजार सात सौ उनसठ वोटों से हराया। सुधाकर ने हराया, दारा सिंह को हराया, बाकी कुछ नहीं है। और देखिए ये शरारत, ये आपको मति भ्रम का शिकार बनाता है और ये एक किस्म की बेईमानी है। मीडिया सत्ता के साथ कदम ताल करते हुए विपक्ष के साथ जो रवैया रखता है उसी की मिसाल है। अब यह जागरण है, कुख्यात है सत्ता परस्ती के लिए, Modi की सत्ता परस्ती के लिए, Modi भक्ति के लिए, कट्टर हिंदुत्ववाद के पक्षधर अखबार के तौर पर जागरण है। इसलिए इसमें कोई खबर छपी चौंकाने वाली बात नहीं है, लेकिन इसको भी समझना चाहिए। बाकी और अखबारों में क्या ट्विस्ट है वो भी बताता हूं।
और इसलिए मैं कहता हूं पाठक को सचेत होना चाहिए, सजग और सतर्क होना चाहिए। अपने दिमाग का इस्तेमाल करिए कि अखबार या मीडिया जो आप तक पहुंचा रहा है उसमें आधी हकीकत, आधा फसाना है, ट्विस्ट है, चापलूसी है, बेईमानी है, शरारत है, एजेंडा है, सब आपको पहचानना। अब ये मान नहीं रही है, चलो रुक रहो। तो ये भाष दैनिक जागरण है। अब इसकी हेडलाइन है, और ये भी है कि आजकल होता है अखबार में दो पन्ने होते हैं जो लीड के पन्ने होते हैं। पहले पन्ने पर तो Modi जी हैं जो बाइडन के साथ विश्व के लिए प्रशस्त होगा नया मार्ग, ठीक है, बड़ा इवेंट है और बड़ी घटना है, भारत के लिए गर्व और गौरव का विषय है, जी ट्वेंटी समिट हो रहा, छपना चाहिए। लेकिन अंदर उसके बाद दूसरे पन्ने की लीड पे क्या है, विधानसभा उपचुनाव में सात में से तीन सीटें जीतकर भाजपा ने पुराना प्रदर्शन रखा बरकरार। इसमें बेशर्मी भी है, इसमें बेईमानी भी है, इसमें एजेंडा भी है, इसमें विपक्ष के प्रति एक नकारात्मक या खारिज करने का रवैया भी है, इसमें सत्ता की चापलूसी भी है। और ये कहें तो कहीं से ये हेडिंग ये नहीं बताता कि उस भाजपा को चुनौती का सामना करना पड़ा। जागरण ने ये लिखा है। क्या ऐसा इस तरह से लिखना आपको लगता है? तीन सीटें जीतकर भाजपा ने पुराना प्रदर्शन बरकरार रखा, और घोसी में जो हुआ वो, पश्चिम बंगाल में जो हुआ वो, बीजेपी की सीटिंग सीट टीएमसी ने झटक ली वो, उत्तराखंड में बागेश्वर में अगर बीजेपी जीती है कुछ वोट से तो तीन बार की सीटिंग बीजेपी की सीट थी, उनकी पत्नी को खड़ा किया गया, थोड़ा सहानुभूति वोट भी होता है, सिटिंग सीट बीजेपी की थी, वो जीती, और वहां भी कोई विशाल मार्जिन घोसी की तरह नहीं। लेकिन यहां घोसी में बार बार कहूंगा, वो गुलफाम मारे गए, जो गुलफाम दो थे, राजभर, ओम प्रकाश राजभर और दारा सिंह चौहान। राजभर जो ठेके लेकर गए थे जिताने के, कि हम ठेका लेते दारा सिंह चौहान को जिताएंगे, यहां तक कि akhilesh yadav को कहां भेज देंगे, सैफई असल बाप का बेटा है, तो पता नहीं क्या क्या कई तरह के उनके बयान है, पचास हजार से जिताएंगे दारा सिंह को। लगातार कल से उनके बयान वायरल हो रहे हैं और लोग पूछ रहे पियरका चाचा कहां है। वो ओम प्रकाश राजभर जिनकी अपनी बिरादरी के वोट चालीस से पचास हजार हैं घोसी में, और जिन सबसे डील हुई थी ओम प्रकाश राजभर और दारा सिंह से कि चुनाव के बाद दारा सिंह जीतेंगे, वो भी मंत्री बनेंगे, ओम प्रकाश राजभर भी मंत्री बनेंगे, और ये सब समाजवादी पार्टी के थे और समाजवादी पार्टी के साथ 2022 में आए थे, उसके पहले बीजेपी में थे। विस्तार से नहीं जा रहा हूं, फिर वही खबर पर, क्योंकि इस पर हम बात काफी कर चुके हैं। अब ये बेईमानी देखिए कि इसमें इंडिया का जिक्र नहीं है, इसमें बीजेपी की शिकस्त का जिक्र नहीं है, इसमें घोसी में बीजेपी ने जो ताकत झोंकी और जो शर्मनाक पराजय हुई उसका कहीं से संदेश और संकेत नहीं। अगर आपने यूट्यूब चैनल्स कल के नहीं देखे होंगे, क्योंकि मुख्यधारा के चैनल्स पर ऐसे भी खबर गायब है, तो आपको पता ही नहीं लगेगा, अरे ठीक है 403 सीटें यूपी में है, एक सीट घोसी में हो गया होगा, कुछ क्या फर्क पड़ता है। लेकिन फर्क पड़ता है, इसको समझना जरूरी है। कैसे पड़ता है फिर आगे बताते हैं। फर्क पड़ता है क्योंकि सिर्फ दारा सिंह चौहान की हार नहीं है, यह हार Amit Shah की हार है, ये yogi adityanath की है, बीजेपी की, ये सब की हार है। जिम्मेदारी अब कोई नहीं लेना चाहता, तो मीडिया किस पर जिम्मेदारी डाल रहा है, किस पर ठीकरा फोड़ रहा है। इसी में संपादकीय है, संपाद संपादकीय जागरण के अंदर के पन्ने में है, संपादकीय में थोड़ी ईमानदारी बरतते, लेकिन संपादकीय में बेईमानी की क्वांटिटी थोड़ी और बढ़ा दी। क्या है संपादकीय का हेडिंग? जनता का संदेश। ये लोग बलि का बकरा खोज लेते हैं। जीत है तो सेहरा Modi जी को, माला Modi जी पहनेंगे, उसमें अगर कहीं समा पाए थोड़ा Amit Shah और jpnadda तो ठीक है, ठीक है, नहीं तो पूरा माला Modi जी के गले में। और जब हार गए तो क्या है संपादकीय? घोसी में भाजपा नहीं, गौर से सुनिएगा, ये दैनिक जागरण का संपादकीय है, ये बेईमानी और बेशर्मी है। घोसी में भाजपा नहीं बल्कि प्रत्याशी हारा, और इसके लिए सबसे पहले और सबसे अधिक कोई जिम्मेदार है तो खुद दारा सिंह चौहान। तो ये जो तस्वीर आप बगल में देख रहे हैं कि दारा सिंह चौहान Amit Shah से जो अपॉइंटमेंट लेटर लेकर गए थे, पंद्रह महीने की सदस्यता से इस्तीफा देकर घोसी में चुनाव लड़ने मैदान में कूद गए थे। पीछे से सुहेल देव पार्टी के omprakashrajbhar से लेकर और yogi adityanath सबको इनके पीछे लगा दिया गया। सबने जो नुक्कड़ चौक चौराहे गली मोहल्ले सब जगह डटकर जुटकर कैंपेन किया, वो क्या था? क्या दारा सिंह हारे? और जीतते तब क्या होता? Amit Shah जीतते, इनका मास्टर स्ट्रोक जीतता, बीजेपी जीतती, माहौल बनता देश में। हार गए तो दारा सिंह। ये संपादकीय आगे क्या है? राजनीति में अवसरवादियों को एक आध बार सफलता भले ही मिल जाए, लेकिन अंततः उनका चेहरा बेनकाब हो ही जाता है। जनता ऐसे लोगों को पसंद नहीं करती। तो राजनीति में अवसरवादियों को एक आध बार सफलता मिल जाए, अंततः उनका चेहरा बेनकाब हो जाता है। तो ऐसे अवसरवादियों को लाया कौन? इस दारा सिंह अगर अवसरवादी हैं और थे, और जो हैं और थे, बसपा में थे, बीजेपी में थे, सपा में आए, फिर सपा से बस बीजेपी में आए, तो हैं और थे, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन दारा सिंह से ये जो स्नेह मिलन हुआ था, ये मधुर मिलन जो हुआ था, ये जो मीटिंग हुई थी, इस मीटिंग के पीछे कोई डीलिंग भी जो हुई होगी, वो तो अवसरवादी को तब नहीं पहचाना, तब तो अपने इस्तीफा दिलवाकर उसको चुनाव लड़वाया। फिर कहूंगा बार बार पूरी ताकत झोंकी, लेकिन संपादकीय में क्लीन चिट देना है भाई, Amit Shah जी पर थोड़ी लिखेंगे, हैसियत थोड़ी है इनकी, योगी पर थोड़ी लिखेंगे, बीजेपी की हार थोड़ी कहेंगे। तो यहां मोहरा बनाया दारा सिंह चौहान को, और जीतते तो क्या यह संपादकीय लिखता अखबार जागरण कि दारा सिंह जीत के इतना बड़ा नेता जिसने एकदम घोसी का गेम पलट दिया? नहीं लिखता। तब योगी की जीत होती, Modi की नीतियों की जीत होती, Amit Shah का मास्टर स्ट्रोक होता, चाणक्य की राजनीति काम कर जाती, सोशल इंजीनियरिंग होता। लेकिन उसी में आगे क्या है? जनता ऐसे लोगों को पसंद नहीं करती। घोसी के उपचुनाव का परिणाम ताजा उदाहरण है। घोसी में राजभरों के वोट बड़ी संख्या में हैं, इसी आधार पर सुहेलदेव पार्टी के मुखिया omprakashrajbhar ने बड़ी जीत की डींगे मारी थी, लेकिन उनका भी चेहरा बड़े अवसरवादी नेता के रूप में उभरा है। तो डींगे मारने वाले सुहेलदेव पार्टी के omprakashrajbhar को कौन लेकर आया बीजेपी में?
जब मीटिंग हो रही थी बेंगलुरु में इंडिया नाम के मोर्चे की, उसी वक्त सबको लाया गया, Amit Shah से मुलाकातें हुई, jpnadda से मुलाकातें हुई, गुलदस्ते गमले के साथ तस्वीरें खिंचवाई गई, गुलदस्ता गमला तो बड़ा होता है, गुलदस्ते के साथ तस्वीरें खिंचवाई गई, फोटो सेशन हुआ, रिलीज किया गया और अड़तीस दलों का यहाँ घटक दलों का बैठक हुआ। प्रधानमंत्री ने मेजबानी मेहमान नवाजी की, सबसे गले मिले, सबसे मिले, स्वागत किया और यह कहा गया कि बीजेपी ने कैसे सोशल इंजीनियरिंग कर लिया। अब ये अवसरवादी हो गए और इस अवसरवादी को जो लेकर आया उस पर कुछ बोल नहीं सकते। तो यही छिपाने की कोशिश हो रही है, यही मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। छिपा क्या, छपा क्या। और अखबार देखते हैं, ये दैनिक हिंदुस्तान। क्या डर है इनको, इतने डरे हुए, इतने परेशान कि इतना, इतनी हिम्मत भी नहीं कर सकते कि जो खबर सीधी खबर है उसको सीधे छापें। लेकिन हम खबर दिखाते हैं आपको, समझिए जरा, क्योंकि इसके पीछे कुछ तो है और वो क्या है आप समझ सकते हैं। ये दैनिक हिंदुस्तान है। दैनिक हिंदुस्तान की पहले पन्ने पर जाहिर है इसके भी ऐसे विज्ञापनों से भरा हुआ होना भी चाहिए, मैंने जैसा कि कहा। नतीजे विधानसभा की सात में से तीन सीटों पर भाजपा जीती, यहां सेकंड लीड है, इधर ये है। सात में से तीन सीटों पर भाजपा जीती और चार सीटों पर भाजपा को जो डब्बा गोल हुआ वो किसने किया भाई? वो जो बाइडन हरा गए, ये कौन हराया? या क्या ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर की पार्टी लड़ रही थी? तो नाम लेने में क्या दिक्कत है भाई? चार किसने हराया? जिसने जो चार हारी सीटें वो बड़ी खबर है। घोसी में हारी सीट योगी के मुख्यमंत्री रहते या Amit Shah की स्ट्रेटजी की हार हुई वो खबर है, लेकिन वो खबर गायब है। ये अलग बात है, विजेताओं के नाम इन्होंने फिर नीचे छापे। तो हर अखबार ने चालाकी की है, शातिरपना दिखाया है, बेईमानी की है, बीजेपी के एजेंडे के हिसाब से खबर छापी है, ताकि कहीं ऊपर जो बैठे लोग हैं साहब लोग, वो न कहें कि ये रंग में भंग क्यों कर रहे हो। यहां तो प्रधानमंत्री Modi महामानव की तरह टीवी चैनलों पर दिखने वाले हैं, जी ट्वेंटी का इतना जबरदस्त जश्न हो रहा है, इसमें ऐसे क्यों छाप रहे हो? तो इसी गोलमोल ढंग से दैनिक हिंदुस्तान ने छापी है। इसमें पेज नंबर नौ पर भी दैनिक हिंदुस्तान ने खबर छापी है, जिसमें पेज नंबर नौ पर दैनिक हिंदुस्तान ने फिर लिखा है, उपचुनाव में देखिए अब बेशर्मी, डबल बेशर्मी इसको कहते हैं। अब मैं जानता हूं इससे संपादकों को बुरा लगेगा, उनकी कुछ मजबूरी होगी, कुछ तो मजबूरियां रही होंगी, तेरी यूं ही कोई बेवफा नहीं होता। अंदर है, उपचुनाव में भाजपा ने मजबूती दिखाई, इंडिया की जगी उम्मीदें। भाजपा ने मजबूती दिखाई, पहले पन्ने पे भी दिखाई, अंदर भी दिखाई, लेकिन घोसी में जो हुआ वो किसकी दिखी? घोसी में जो सत्यानाश हुआ, घोसी में जो औंधे मुँह गिरे, जमीन सुंघाई जनता, हेडिंग तो ये भी है ना, जनता ने घोसी में जमीन जमीन सुंघाई, किसको? तो गायब है, इंडिया गायब है, विपक्ष गायब है, समाजवादी पार्टी गायब है, akhilesh yadav गायब है।
इंडिया की जगी उम्मीदें, और उसके बाद इस गोल मोल सारी खबर है। अरे ये लोग तो इंतजार कर रहे थे कि बस घोसी में हार जाती पार्टी, समाजवादी पार्टी, उसके बाद देखते खबर क्या होती। लेकिन ये खबर है जागरण में, हिंदुस्तान में। उसके बाद फिर देखते हैं दैनिक भास्कर। हाँ, कुछ अखबारों ने जो खबर है उसको खबर की तरह छापा भी है। ये दैनिक भास्कर है, पहले पन्ने पर वही हेडलाइन है, महाशक्तियों का महापर्व, लेकिन अंदर इसने छापा है इंडिया के दलों को चार, एनडीए को तीन। ये दूसरे पन्ने की जो लीड होती है, जो मैंने कहा दो पन्ने आजकल लीड के होते हैं, तो इसमें इसने छापा है इंडिया के चार दलों दलों को चार, एनडीए को तीन, और उसके बाद भास्कर ने कम से कम पूरी खबर बताई है। इससे समझ में आएगा कि इंडिया जो मोर्चा है विपक्ष का, वो उसने चार सीटें जीती। एक बॉक्स भी है भास्कर में कि यूपी में लिटमस टेस्ट था कि मायावती का वोटर भाजपा को वोट देता है या नहीं। वाकई ये बड़ी बात थी, क्योंकि चार चुनाव में देखेंगे तो अस्सी हज़ार से लेकर पचपन हज़ार तक वोट बीएसपी को मिले हैं। अगर हम पीछे अतीत में देखेंगे, एक समय में जैसे 2017 में बीएसपी के अब्बास अंसारी को इक्यासी हज़ार वोट मिले थे। हालांकि अब्बास अंसारी को इक्यासी हज़ार वोट मिलने के पीछे कुछ और वजह भी है, क्योंकि उनका एक अपना, उनके पिता का, उनके परिवार का वहाँ असर है और मुस्लिम वोट बैंक है। फिर, फिर भी इसने खबर छापी, खबर के साथ मायावती का एंगल भी है, और ये सच है कि मायावती ने वहां कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं किया था, इसलिए एक विश्लेषण तो है कि मायावती का वोट किसको गया। पहले लगता था कि दलित वोट बीजेपी की तरफ जा रहा है, जिस ढंग से दलित वोटों को लेकर बीजेपी कोशिश कर रही है, तमाम तरह की रणनीति बीजेपी की है, लाभार्थी हो, शौचालय वाली बात हो, अनाज की बात हो, ये सब कह के, लेकिन मेजर शिफ्ट दलित वोट का भी ये नतीजा इस बात की तस्दीक करता है कि दलित वोट भी बीएसपी के दलित वोट बीजेपी की बजाय सपा की तरफ गए हैं, इसलिए ऐसा नतीजा आया बयालीस हजार वोट से हारना दारा सिंह का। तो एक खबर ये है, चलिए कम से कम खबर तो लिखिए। उसके बाद आते हैं नवभारत टाइम्स। नवभारत टाइम्स अखबार ने भी खबर छापी है, पहले पन्ने पर इंडिया को चार, बीजेपी को तीन सीटें। चलिए हेडिंग तो दी कम से कम। अंदर के पन्ने में भी शायद नवभारत टाइम्स में खबर देखी मैंने, लेकिन हाँ गोलमोल है, मतलब किसी ने उस तरह से बुरा लग जाए वाली खबर नहीं छापी है, कोशिश की। लेकिन अंग्रेजी अखबार को मैं मानूंगा कि अंग्रेजी अखबारों ने कम से कम खबर को खबर की तरह छापने की ईमानदारी दिखाई है। अब जैसे देखेंगे द हिंदू की की, की लीड है पहले पन्ने पर, जाहिर है जी ट्वेंटी की लीड होनी चाहिए, बड़ी खबर है, लेकिन बगल में एक है India wins four seats, BJP three in assembly bypolls. यही खबर है कि चार सीटें विपक्ष ने जीती, तीन सीटें बीजेपी ने जीती। तो खबर छापी और अंदर जो भी उसके बारे में जानकारी है, ये टाइम्स ऑफ इंडिया है। टाइम्स ऑफ इंडिया में भी पहले पन्ने पर, पहले पन्ने पर, पहले पन्ने पर गौर करिए, पहले पन्ने पर लीड है जिसमें कर्नाटक की खबर है, जो वहां जो डील हो रही है जेडीएस के साथ, और उसके बाद first bypolls after formation India wins four seats BJP three. ऐसे ही खबर तो यही है कि इंडिया ब्लॉक बनने के बाद पहला बाईपोल हुआ सात सीटों पर चुनाव हुए, छह राज्यों में चुनाव थे जिसमें चार इंडिया ब्लॉक जीता, तीन बीजेपी जीती, और उसके बाद कहां कहां चुनाव हुए इस खबर में मैंने डिटेल पढ़ा नहीं, लेकिन जानकारी है, और अंदर भी टाइम्स ऑफ इंडिया ने मेरे ख्याल से अंदर के पन्ने में भी इसके बारे में छापा है। तो ये जो मैं कहने की कोशिश ये कर रहा हूं कि इसको समझना चाहिए कि अखबार आपके साथ कैसे बेईमानी करता है, और ये अगर आप नहीं समझेंगे तो आप मति भ्रम के शिकार होंगे, जो बार बार कहता हूं। हिंदुस्तान टाइम्स, इसमें भी हिंदुस्तान टाइम्स ने भी पहले पन्ने पर ही छापा है। ये पहला फ्लिप वाला पेज है, ये तो जी ट्वेंटी है, और यहाँ पर हिंदुस्तान टाइम्स ने भी छापा है, India allies wins four seats, BJP grabs three in assembly bypolls, और उसके बाद कहां बीजेपी हारी या कहां बीजेपी जीती खबर है, और अंदर भी इसमें विस्तार से। तो चलिए, अंग्रेजी अखबारों ने कह सकते हैं लाज रख ली। इंडियन एक्सप्रेस ने अंदर के पन्ने पर छापा है, 18 नंबर पेज पर। एक्सप्रेस ऐसी खबरें छापता भी है, तो 18 नंबर पेज पर एक्सप्रेस ने भी खबर छापी है, जिसमें एक्सप्रेस ने विस्तार से यहां 18 नंबर पेज पर खबर छापी है, जिसमें बताया biggest win for opposition in Ghosi, और उसके बाद घोसी की खबर है। और यही स्थिति है। ये कल भी हम लोगों ने विश्लेषण किया और लोगों ने, बहुत लोगों ने किया होगा, और लाखों लोगों ने देखा, क्योंकि लोगों को यह खबर कहीं से मिल नहीं रही थी। और यह खबर बड़ी है, कोई प्रतीक होती है, कोई सिंबॉलिक ढंग से भी कोई खबर होती है। और ऐसे वक्त में जब इंडिया नाम के उस मोर्चे का अभी ताजा ताजा गठन हुआ, और ऐसे वक्त में बार बार मैं उन तस्वीरों की, उन चित्रों की बात करूंगा जो चित्र घोसी में दिखे जब जबरदस्त ताकत बीजेपी की तरफ से। आप कल्पना कीजिए बीजेपी की ताकत, बीजेपी की मशीनरी, सत्ता, मुख्यमंत्री, दो उप मुख्यमंत्री और उसका पूरी मशीनरी, सिस्टम, सरकार, सब कुछ, पैसा से लेकर सब कुछ। दारा सिंह चौहान का अपना असर, चौहान वोट बैंक। अब Chauhan vote bank, Suheldev party के राजभर वोट बैंक, बीजेपी का अपना वोट बैंक, और ऐसे भी फागू सिंह चौहान की सीट रही है घोसी। 2017 में बीजेपी के टिकट पर जीते, वैसे फागू सिंह चौहान पहले बसपा में भी रहे। 17 में बीजेपी वहां जीती है, लेकिन 2019 में भी बीजेपी जीती, बाय इलेक्शन हुआ जब फागू सिंह चौहान को राज्यपाल बनाया गया। 2022 में दारा सिंह आए सपा में बीजेपी से, और उसके बाद वहां टिकट दिया गया, और उसके बाद अब सुधाकर सिंह उन्हें शिकस्त दिया। कहानी कई बार रिपीट होगा। सुधाकर सिंह का स्थानीय उनका असर होगा, लोगों से कनेक्ट होना और एक तरह से दम होना बीजेपी का, बीजेपी की नीतियां, महंगाई और जो लोकल इशू होंगे। क्या इसको सब पर हम जैसे अभी हो रहा है जी ट्वेंटी समिट के पहले कोई ऐसा बदरंग तस्वीर दिल्ली की ऐसी ना दिखे बदरंग तस्वीर, इसलिए सब जगह ढका जा रहा है त्रिपाल से, पोस्टर से, बैनर से या कुछ और प्लास्टिक से, ताकि कुछ बदरंग ना दिखे। तो क्या हम इसे ढक देंगे कि क्या इसे हम अंडर द कारपेट कर देंगे कि ऐसा कुछ नहीं हुआ? क्या इसे हम ट्विस्ट करने की कोशिश करेंगे? और बयालीस हजार चौवालीस हजार से जीतने को आप कहेंगे कि बस सपा ने घोसी सीट बचाई, ये मामूली बात है। अगर पिछली बार देखेंगे समाजवादी पार्टी को घोसी में 2022 में दारासिंह चौहान को एक लाख आठ हजार वोट मिले, विजय राजभर को बीजेपी के जो उम्मीदवार थे छियासी हजार वोट मिले, लगभग इधर देखें तो चौदह और आठ चौबीस हजार का फासला था पिछली बार, और इस बार वो फासला लगभग दुगना हो गया, बयालीस तैंतालीस हजार हो गया। तब भी आप कहेंगे सपा ने सीट बचाई और बीजेपी ने गंवाई, ये नहीं है। दरअसल खबर तो ये बीजेपी का जो बुरा हाल है वो है, लेकिन विपक्ष के लिए स्पेस नहीं है और चैनल पर तो बिल्कुल नहीं है। और यह अच्छा वक्त था, शायद ऊपर से निर्देश भी होगा कि रंग में भंग, मजा खराब नहीं करना है। कोई ऐसा ना हो कि आप इस दौर में जहां बहुत सारे राष्ट्राध्यक्ष आए हुए हैं, यहां आप चैनल पर ये चलाने लगे। तो बहरहाल मकसद यही था कि खबरों को पहचानिए, देखिए। अब शायद दो तीन अखबार बच भी गए, उस विस्तार में नहीं जा रहा हूं। नवभारत टाइम्स आपको बता ही दिया कि आपसे मीडिया क्या छिपाता है, कैसे मीडिया विपक्ष को स्पेस नहीं देता। अभी परसों शायद पवन खेड़ा का एक बयान भी आया जिसमें उन्होंने कहा कि चैनलों पर कैसे आरएसएस के समर्थक या आरएसएस से जुड़े लोग राजनीतिक विश्लेषक बनकर बैठते हैं और एक तरफा एजेंडा चलाते हैं। हम अपने एंकर को ताकीद कर रहे थे, चैनलों के एंकर को, कि अगर आप ये करेंगे उनकी पहचान छिपाकर तो हमारे प्रवक्ता आपके चैनल पर नहीं आएंगे। ये विपक्ष को इस बात का एहसास है, चैनल और मीडिया का रवैया, लेकिन जनता को भी इसका एहसास होना चाहिए, आपको भी समझ में बात आनी चाहिए। कोई तो वजह होगी, कोई तो वजह होगी कि ये जो नतीजे हैं पश्चिम बंगाल में बीजेपी की सीट झटक ली गई, कोई तो वजह होगी। इन वजहों पर भी गौर करना होगा। मैं फिर कहूंगा, कोई जरूरी नहीं है कि घोसी का नतीजा अगर ऐसा है तो 2024 के चुनाव में यूपी में पूरा एकदम हो जाएगा कि 40 सीट बीजेपी हार जाएगी या 50 सीट हार जाएगी। मैं ऐसा नहीं कर रहा हूं। उस समय क्या स्थितियां होगी उस पर उस समय बात होगी, लेकिन जो तत्कालिक खबर है वो खबर तो है, उस खबर को तो ना दबाइए, उस खबर को जनता को उसी तरह से बताइए जो उसका जो उसके राजनीतिक निहितार्थ है, उस निहितार्थ को बताइए। बेईमानी से संपादकीय तो मत लिखिए, बेईमानी से ऐसी हेडिंग तो मत लिखिए जिससे लगे कि आप पहले से आपने तय किया है कि विधानसभा उपचुनाव में सात में से तीन सीटें जीतकर भाजपा ने पुराना प्रदर्शन बरकरार रखा। ये बेईमानी तो मत करिए, लेकिन आप ये बेईमानी करेंगे। उसकी वजह हम सब जानते हैं, क्योंकि डोर कहीं बंधी है इस दौर में। सबको विज्ञापन चाहिए, पेट भरना विज्ञापन से है। जो अखबारों में जो ये बड़े-बड़े विज्ञापन सरकारों के हैं, हजारों करोड़ जो Modi योगी की तरफ से मिलता है, ये विज्ञापन आपका पेट भरता है। और जैसा कि मैंने कहा, उसके पीछे और बहुत सारी वजह हैं, इस पर हम समय-समय पर बात करते रहते हैं। फिलहाल इस वीडियो को दोस्तों यहाँ ख़त्म करते हैं और एक अपील कि आपने अगर मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब किए, किया है तो ज्वाइन करें। फिर मुलाकात होगी, होती रहेगी। नमस्कार।